बंपर जीत हासिल करने के बाद केंजरी वाल ने प्रेस कॉनफरेंस करके दिया दमदार बयान जुम उठे लोग नमसकर दिल्ली विधान सवा चुनाफ को लेकर चल रहा घमासान आखिरकार समापत हो गया आपको बता दे 8 फवरी को दिल्ली विधान सवा की 70 सीटों के लिए मतदान हुआ हाले की एक्जिट पोल में केंजरी वाल को बहुमत मिलता दिख रहा था गौटलव है की 11 फवरी को दिल्ली विधान सवा की परिनाम आच चुके थे हैं परिनाम आने के बार कॉंगर्स का खाता नहीं खोल सका वहीं चीर प्रतिद्रिदी पार्टी माने जाने वाली भाष्पा का भी बुरा हाल है फिलहाल इस बंपर जीत के बार केंजरी वाल ने दिल्ली में पार्टी मुख्याले से प्रेस कॉंफरेंस करके एक बयान दिया केंजरी वाल ने दिल्ली वालों को संभोधित करते इस जीत का श्रय जनता को दे दिया अपने बयान में उन्होंने कहा कि अगले पांस सा तक दिल्ली की सेवा करने का जो आप लोगोंने मोका दिया, उसके लिए आप सब का धन्यवाद आपको बता दे प्रेस कॉन्फरेंस के दुरा उनकी पत्नी भी उनके साथ बे थी उन्होंने अपनी पत्नी को लेकर ये भी बताया कि आज मेरी पत्नी का जनम दिन भी है तो अगर आपको हमारी ये जानकारे अच्छी लगी तो कमेंट करके बताएं लाइक और शियर जरूर की और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धानवाद